हेलो फ्रेंड्स, आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ बहुत ही टेस्टी nashta की रेसिपी। इसको बनाना बहुत ही इजी, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट बन के तैयार होती है। इसको हम दो चीज़ों से बना के तैयार करेंगे। इसको बच्चे के लंच बॉक्स में या छोटी मोटी भूख के लिए बहुत ही झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो चलो इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने दो आलू को इस तरह से छील के धो लिया है। फिर मोटे वाले ग्रेटर से इसको मैंने इस तरह से ग्रेट करके तैयार कर लिया। दोनों आलू को इसी तरह से ग्रेट करके तैयार करना है। पतले वाले ग्रेटर से नहीं करने तो बहुत ही बारीक हो जाता है। मोटे वाले ग्रेटर से मैंने इस तरह से आलू को ग्रेट करके तैयार कर लिया है। इस तरह से करने के बाद एक कप मैंने इसमें सूजी लिए हैं। सूजी कोई सा भी ले सकते हैं, मोटी पतली कोई सा भी जो आपके पास है उसको इस तरह से ले सकते हैं। फिर एक कप सूजी के लिए मैंने दो कप पानी डाले हैं और अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है ताकि सूजी और आलू अच्छे से मिक्स हो जाए। इस तरह से करने के बाद एक छोटी चम्मच मैंने इसमें लाल मिर्च का पाउडर डाले। आप चाहो तो चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं। इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, बारीक कटी हुई एक हरी मिर्च डाल देना है, बारीक कटी हुई धनिया डाल देना है, स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देना है और आधी छोटी चम्मच मैंने इसमें जीरा डालने से ना बहुत ही अच्छे इसमें फ्लेवर आता है, तो इस तरह से आप भी डाल सकते हैं। इन सबको डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेना है। मुझे थोड़ा थिक लगा तो मैंने एक कप इसमें और पानी डाले। पानी डालने के बाद इसको और अच्छे से मिला लेना है। फिर एक कढ़ाई लेना है। कढ़ाई में एक चम्मच इसमें तेल डालना है। तेल हल्का सा गर्म होने के बाद इसमें मैंने एक चम्मच तिल डाले हैं। तिल डालने से भी बहुत ही अच्छा क्रंचीनेस आता है, तो इस तरह से आप भी डाल सकते हैं। मैंने एक चम्मच सफ़ेद वाले तिल डाले, आप चाहो तो काली कोई सा भी तिल डाल सकते हैं। तिल हल्का सा कलर चेंज होने के बाद जो हम लोग बैटर बना के रखे थे ना सूजी और आलू का, उसको डाल देना है और अच्छे से मिलाते हुए लो टू मीडियम गैस में इसको चम्मच हिलाते हुए इसको पका लेना है। चम्मच हिलाते रहना, नहीं तो ये नीचे से हल्का सा बैठ जाता है। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम ही रखना, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा। इस तरह से दो से तीन मिनट में ये इस तरह से डो फॉर्म में आ जाता है। इस तरह से डो फॉर्म में आने के बाद एक प्लेट में तेल डालना है और तेल डालने के बाद इसको अच्छे से फैला देना। फैलाने के बाद जो हम लोग बैटर बना के रखे थे ना सूजी और आलू का, उसको इसमें इस तरह से डाल देना है। सभी को डालने के बाद थोड़ा सावधानी से ही डालना, क्योंकि थोड़ा हल्का सा गर्म रहता है ना। इस तरह से डालने के बाद इसको चम्मच की सहायता से ही इसको इस तरह से फैला लेना है। मैंने इस तरह से स्क्वायर शेप में इसको बना लिया है और आप चाहो तो किसी भी बर्तन में इसको इस तरह से कर लेना। केक टिन में भी बहुत ही अच्छा बनेगा। इस तरह से करने के बाद इसको पाँच से दस मिनट के रेस्ट करने के लिए रख देना है। पाँच से दस मिनट में ये ठंडा होकर तैयार हो जाता है। ठंडा होने के बाद ही इसको इस तरह से कट कर लेना है। मैंने चाकू की सहायता से इस तरह से मैंने कट करके तैयार कर लिया। आप चाहो तो इसको दूसरे शेप में भी कट करके तैयार कर सकते हैं। ये nashta बहुत ही झटपट बन के तैयार आ जाती है। इसको हम लोग हल्का सा सेलो फ्राई करेंगे। इस तरह से मैंने सभी को कट करके तैयार कर लिया है। देखो कितना अच्छा हमारा nashta दिख रहा है। इसको चलो फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए एक पैन में मैंने दो से तीन बड़े चम्मच तेल लिए हैं और इसको इस तरह से बारी बारी से डाल देना है। जितना आएगा उतना इस तरह से डाल देना है और अलटते पलटते हुए इसको लो टू मीडियम गैस में इसको पका लेना। इस तरह से बहुत ही टेस्टी ये nashta बन के तैयार हो जाती है, जो खाने में बहुत ही क्रिस्पी है। बड़े से लेके छोटों को ये बहुत पसंद आएगा, तो इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना।
वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो अपनी फैमिली फ्रेंड्स को शेयर ज़रूर कीजिए। मेरा वॉइस आप लोग को थोड़ा सा चेंज लग रहा होगा ना, थोड़ा सा गले में प्रॉब्लम है इसलिए आवाज़ थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है। इस तरह से क्रिस्पी होने के बाद इसको निकाल लेना है। इस तरह से हमारा बहुत ही क्रिस्पी नाश्ता बन के तैयार है। इसी तरह नए नए रेसिपी मैं रोज़ अपलोड करती हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके डेली न्यू रेसिपी देख सकते हैं। बेल आइकन घंटी को दबाना ना भूलें, इससे मेरे नोटिफिकेशन आएगा और डेली न्यू रेसिपी आप देख सकते हैं। इस तरह से क्रिस्पी नाश्ता हमारा बहुत ही झटपट बन के तैयार हो गया है, तो इस नाश्ते को ट्राई ज़रूर करना। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट इस नाश्ते को आप ऐसे भी खा सकते हैं या टोमेटो केचप के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं। Thank you for watching my video.